अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो कर लीजिए ताकि आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। घंटे का आइकन ज़रूर दबा दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आप देख रहे हैं svt790। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं बहुत सारे पुरुषों में, युवाओं में शीघ्र पतन या फिर नपुंसकता जैसी शिकायत है, तो उस केस में वो किस दवा का प्रयोग करें जिससे उनको बेटर रिस्पॉन्स मिल सके। दोस्तों, यहाँ पे दवा को हम शामिल नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे आपको कुछ हम घरेलू नुस्खा बताने जा रहे हैं जिसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। मैं हमारे पास में बहुत सारे कमेंट आ रहे थे जिसमें हमसे पूछा जा रहा था कि आप कोई ऐसी दवा बताइए जिसका कोई साइड इफेक्ट ना हो। तो दोस्तों, जितनी भी दवाएँ होती हैं सबका साइड इफेक्ट होता है, इसलिए हमने आपसे हमने सोचा कि आपको कुछ ऐसा चीज़ बताया जाए जिसका कोई साइड इफेक्ट ना हो, यानी कोई नुकसान ना करे आपकी बॉडी के ऊपर। तो इसीलिए हम तीन घरेलू नुस्खों को शामिल कर रहे हैं इसमें, जिसका रिस्पांस बहुत ही गजब का है। यदि इसका आप प्रयोग करते हैं तो आपको बहुत ही बेटर रिस्पांस मिलेगा। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए। दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं कि कौन-कौन सी चीज़ों का इसमें आपको प्रयोग करना है। तो उसमें तीन चीज़ों का आपको प्रयोग करना है। तीन चीज़ों में क्या-क्या होंगी ये भी आप सुन लीजिए। दोस्तों, सबसे पहला होगा shinghada का पाउडर। आप अगर आपके यहाँ पे shinghada उपलब्ध है तो shinghada को ले लीजिए, आप उसे पीस के पाउडर बना सकते हैं, या फिर shinghada नहीं मिल पाता है आपको सूखा shinghada, तो उस केस में आप सिंघाड़े का पाउडर ले सकते हैं, जो कि आपको जो आयुर्वेद की दवाएँ दवाओं की दुकान होती है वहाँ पे आपको मिल जाएगा। दोस्तों, जो दूसरी चीज़ इसमें आती है imli का बीज। imli तो आप जानते होंगे बहुत ही अच्छी होती है, और इसका बीज आपको लेना है। तो बीज भी आपको जहाँ पे आयुर्वेदिक की दवाएं बिकती हैं वहाँ पे imli का बीज आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप imli के बीज को खरीद सकते हैं। ये भी यौन शक्ति बढ़ाने में बहुत ही ज़्यादा कारगर होती है। दोस्तों, जो तीसरी चीज़ है वो है mishri। Mishri में दो प्रकार की mishri आती हैं, तो ये इसका आपको खास ख्याल रखना है। Mishri में जो बड़े बड़े दाने की mishri आती है उनको आपको बिल्कुल भी नहीं लेना है, उनको अवॉइड करना है। जो छोटे छोटे दाने की mishri आती है, चमकीली mishri, उन्हीं को लेना है। आपको इमेज में दिख रहा होगा, यही mishri आपको लेना है। ये भी आपको आयुर्वेदिक दवाओं पे या फिर जहाँ पे आयुर्वेदिक दवाएं बिकती हैं वहाँ पे या फिर किसी भी किराने स्टोर पे मिल जाएगी आपको। तीनों को आपको 100-100 ग्राम लेना है और लेने के बाद में तीनों का पाउडर आपको मिक्स करना है। Mishri आपको पाउडर फॉर्म में नहीं मिलेगी, इसको आपको घर पे ही कूट के बनाना होगा। इसका आप पाउडर बना लीजिए, प्लस आपका सिंघाड़े का पाउडर हो जाएगा और imli के बीज का पाउडर हो जाएगा। तीनों के पाउडर को आप मिक्स कर लीजिए अच्छे से, ये आपका 300 ग्राम का तैयार हो जाएगा चूर्ण बन के। दोस्तों, बात कर लेते हैं इसका प्रयोग कैसे किया जाए। तो इसका जो प्रयोग करना है ये आपको करना है दो टाइम, सुबह और शाम में, खाना खाने के बाद में दोनों टाइम इसका आप प्रयोग करिए। एक गिलास दूध के साथ में आधा चम्मच इसको आपको लेना है सुबह में और आधा चम्मच शाम में लेना है। दोस्तों, इसका अगर आप 45 दिन तक प्रयोग करते हैं तो आपका वीर्य भी बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा, और अगर आपका वीर्य गाढ़ा हो जाता है तो उस समय जो आपका संभोग का समय एक से दो मिनट का था वो बढ़ के लगभग आठ से दस मिनट का हो जाएगा। क्योंकि हम अपने सारे वीडियोस में बताते हैं कि यदि आपका वीर्य पतला होता है तो उस समय आपका संभोग का समय कम ही रहेगा। आप बहुत ज़्यादा कोशिश करेंगे तब भी, जैसे मान लीजिए आप कोई एक गिलास में पानी लेके अगर उसे उलटता है तो उसके इसमें पानी वो तुरंत नीचे गिर जाता है, क्योंकि पानी बहुत ही ज़्यादा पतला होता है।
लेकिन अगर आप शहद लेते हैं और शहद को एक गिलास में भर के और पलटते हैं तो उसे गिरने में समय लगता है। यही फ़र्क होता है दोस्तों, ये आपको एग्जाम्पल दे रहे हैं हम, उदाहरण दे रहे हैं कि अगर अगर आपका वीर्य गाढ़ा हो जाता है तो उस केस में आपको कितना ज़्यादा रिस्पॉन्स मिलेगा। दोस्तों, इन तीनों का आपको 45 दिनों तक प्रयोग करना है। 45 दिनों तक आप प्रयोग करिए और 45 दिनों के बाद में आपको बहुत ही गजब का रिस्पॉन्स मिलेगा। दोस्तों, वैसे तो आजकल यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको बताते हैं कि ऐसा करो ऐसा करो, लेकिन वो सब फेक वीडियोस हैं, उन पे आप बिलीव मत कीजिए। ये जो आयुर्वेदिक नुस्खा है, इससे आपको कोई नुकसान नहीं होगा, इससे आपकी बॉडी के ऊपर कोई नुकसान नहीं होगा अगर आप इसका प्रयोग करते हैं तो। दोस्तों, इसमें एक चीज़ का और ख्याल रखना है आपको कि बीच-बीच में अगर आपका सेक्सुअल एक्टिविटी नहीं होनी चाहिए, लगभग सेक्सुअल एक्टिविटी के लिए यानी संभोग के लिए कम से कम पंद्रह दिन का अंतराल होना चाहिए जब तक आप इस नुस्खे का प्रयोग करते हैं। अगर ऐसा करते हैं तो आपको बहुत ही ज़्यादा रिस्पॉन्स मिलेगा। दोस्तों, वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यदि इसको लेके, इस नुस्खे को लेके यदि आपके मन में कोई प्रश्न है, कोई विचार है, कोई सुझाव है तो कमेंट सेक्शन में जाइए, वहाँ पे लिखिए, मैं उसका उत्तर आपको ज़रूर दूंगा। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में एक नए प्रोडक्ट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद।